प्यारे बच्चों स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं B.Sc. 2nd year की Thermodynamics और आज का हमारा टॉपिक है temperature entropy diagram. इस डायग्राम को कार्नोट साइकिल के लिए हम प्लॉट करेंगे और उसके बाद इसी डायग्राम की सहायता से Efficiency of Carnot Engine का एक्सप्रेशन फाइंड आउट करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। Temperature entropy diagram. प्यारे बच्चों, इसके लिए हम एक Carnot reversible heat engine consider कर लेते हैं। आप मेरे साथ साथ नोट्स बनाते रहे हैं और नोट्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में हमने आपको Carnot Engine के बारे में बताया था और उसके लिए हमने प्रेशर वॉल्यूम ग्राफ, जिसे हम इंडिकेटर डायग्राम भी कहते हैं, ड्रा किया था। चलिए पहले वही ड्रा कर लेते हैं कि Carnot Engine 4 ऑपरेशंस में काम करता है और उसे इंडिकेटर डायग्राम की सहायता से एक्सप्लेन किया था। चलिए देखते हैं। इधर हम प्रेशर ले रहे हैं, प्रेशर, जबकि वॉल्यूम ले रहे हैं। इसके साथ साथ हम इसके कोरस्पॉन्डिंग temperature entropy diagram भी प्लॉट करेंगे। आप भी साथ साथ प्लॉट करते रहें। इधर हम टेम्परेचर लेंगे, जबकि हम इस एक्स एक्सिस पर एंट्रोपी एस। तो प्यारे बच्चों, साथ साथ दोनों को ही हम एक्सप्लेन करेंगे। सबसे पहले आपको हमने बताया था कि जब हमारा वर्किंग सब्सटेंस सोर्स पर होता है तो वहां से हीट ली जाती है। <clears throat> ये देखिए, यहां पर गैस का टेम्परेचर, प्रेशर P1 है, वॉल्यूम V1 और टेम्परेचर T1 है। इसके बाद ये देखिए, ये आइसोथर्मल एक्सपेंशन होता है और आइसोथर्मल एक्सपेंशन में प्रेशर जो है चेंज हो जाता है P1 से P2, वॉल्यूम V1 से V2 और टेम्परेचर जो है कांस्टेंट रहता है T1। ये देखिए, ये जो प्रोसेस है ये है हमारा आइसोथर्मल एक्सपेंशन, पहला step Carnot reversible heat engine का। यहां पर टेम्परेचर कांस्टेंट है और आप जानते हैं आइसोथर्मल एक्सपेंशन के दौरान हमने बताया था कि एंट्रोपी इंक्रीज करती है और टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। जब देखिए टेम्परेचर जब कांस्टेंट रहेगा क्या आएगी, आप समझ सकते हैं ये एंट्रोपी के पैरेलल आएगी, लाइक दिस।
बी। टेम्परेचर कितना है? टी वन, लेकिन यहाँ एंट्रोपी इंक्रीज होती है आइसोथर्मल एक्सपेंशन के दौरान। पहले एंट्रोपी कितनी थी? एस वन, अब एंट्रोपी बढ़कर के कितनी हो गई? एस टू। एक बार समझ लीजिए, फिर इसको लिखना बहुत मुश्किल नहीं रहेगा। अब देखिए पहला प्रोसेस पूरा, नेक्स्ट जो स्टेप है वो है एडियाबेटिक एक्सपेंशन। और एडियाबेटिक एक्सपेंशन में देखिए तीनों ही चीज चेंज हो जाती हैं, but no heat is allowed to enter और लीव the system. B C, यहां पर प्रेशर P2 से P3 हो जाता है, वॉल्यूम V2 से V3 हो जाता है, ये देखिए ये हमारा वॉल्यूम है V3, और टेम्परेचर T1 से T2 हो जाता है, यानी कि यहाँ पर टेम्परेचर चेंज हो रहा है। जब टेम्परेचर चेंज हो रहा है, लेकिन आपको हमने पिछले लेक्चर में एक बात बताई थी कि एडियाबेटिक प्रोसेस के दौरान क्योंकि हीट ना अंदर आती है ना बाहर जाती है, तो चेंज इन एंट्रोपी का जो हमारा ये देखिए फार्मूला है वो ये है, जब हीट ही जीरो है तो फिर एंट्रोपी कांस्टेंट रहती है। जब एंट्रोपी कांस्टेंट रहेगी तो जो ग्राफ हमें मिलेगा वो किस टाइप का मिलेगा, देखिए यहाँ से ये वाली लाइन मिल जाएगी बी सी। यहाँ पर एंट्रोपी एस टू जो है वो कांस्टेंट रहती है, टेम्परेचर जरूर जो टी वन था और टी वन से वो कितना हो गया है टी टू, ये टेम्परेचर टी वन है और ये टेम्परेचर जो यहाँ है आप देख रहे हैं ये टी टू है। और ये हो गया हमारा एडियाबेटिक एक्सपेंशन। आइसोथर्मल कंप्रेशन होगा, ये थर्ड स्टेप है, इसमें वॉल्यूम डिक्रीज करता है लाइक दिस, और यहां पर प्रेशर जो है चेंज हो जाता है P3 to P4, volume decrease होकर के V3 to V4 हो जाता है, और टेम्परेचर क्योंकि इस दौरान कांस्टेंट रहता है। यह है आइसोथर्मल कंप्रेशन, क्योंकि इसमें टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है और इस दौरान एंट्रोपी जो है डिक्रीज करती है। तो फिर हमें कौन सी लाइन टेम्परेचर एंट्रोपी ग्राफ पर मिलने वाली है, जहां टेम्परेचर कांस्टेंट रहे तो ये मिलेगी। हाँ, एंट्रोपी डिक्रीज हो गई है फ्रॉम S two to S one, ये हमारा थर्ड स्टेप है। और फोर्थ जो स्टेप होगा हमारा वो होगा एडियाबेटिक कंप्रेशन, और उसके दौरान ये वाली कर्व आ जाएगी। ये देखिए यहां पर क्या होगा, प्रेशर चेंज हो रहा है from P four to P one, volume from V four to V one and temperature from T two to T one. ये है एडियाबेटिक कंप्रेशन। और इस तरह से एक कंप्लीट कार्नोट साइकिल कंप्लीट हो जाती है। ये प्रोसेस यहां पर भी दे सकते हैं, क्योंकि इस बार ये एडियाबेटिक कंप्रेशन है और एडियाबेटिक कंप्रेशन में हीट अलाउड नहीं है एंटर और लीव द सिस्टम। इसका सीधा मतलब है कि एंट्रोपी कांस्टेंट रहनी है। तो जो लाइन हमें मिलने वाली है वो parallel to the temperature axis मिलेगी। और ये देखिए एंट्रोपी एस वन कांस्टेंट रहती है, हाँ temperature T two to T one हो जाती है।
प्रेशर वॉल्यूम ग्राफ पर हमें इस तरह की कर्व मिलती है, जबकि टेम्परेचर एंट्रोपी ग्राफ जो इसके कोरस्पॉन्डिंग ग्राफ ही है वहां पर हमें एक रेक्टेंगल मिल रही है। चलिए अब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि discuss the entropy temperature diagram of Carnot reversible heat engine and hence find the efficiency for it with the help of this temperature entropy diagram. तो आप शुरुआत करेंगे। Consider a Carnot engine working between source and sink at temperature T1 and T2 degree Kelvin respectively. The working of the Carnot reversible heat engine can be explained in four operations. Working of can be explained in four steps. चार स्टेप्स में काम करता है। सबसे पहले पहला स्टेप हमने आपको बताया था, in isothermal expansion the pressure changes from P1 to P2, volume from V1 to V2 and temperature remains constant. Because the temperature remains constant and so V entropy increases from S1 to S2. The entropy increases from S1 to S2 and we get a line AB parallel. ये देखिए AB line, क्योंकि इसमें एंट्रोपी इंक्रीज कर रही है, टेम्परेचर कांस्टेंट, टेम्परेचर कांस्टेंट है, तो ये हम एंट्रोपी के पैरेलल लाइन हमें मिलती है, parallel to entropy, entropy axis. ये देखिए ये वाली लाइन जो एंट्रोपी एक्सिस के पैरेलल है in T temperature entropy diagram. अब हम सेकंड स्टेप में ले रहे हैं in adiabatic expansion. Because no heat is allowed to enter or leave the system, it means that the entropy remains constant. But temperature changes from T1 to T2, and so ये देखिए in adiabatic expansion entropy remains constant, and we get BC parallel to temperature axis on temperature entropy diagram. ये BC होगी। In isothermal compression, ये देखिए जब आइसोथर्मल कंप्रेशन होता है pressure changes from P3 to P4, volume from V3 to V4 and temperature remains constant. और अगर ऐसा होता है आइसोथर्मल कंप्रेशन तो एंट्रोपी डिक्रीज करती है क्योंकि हीट ली जाती है, हीट डिक्रीज हो रही है और उसके मुताबिक the entropy, entropy decreases from S2 to S1, S2 to S1 at constant temperature T2 and we get a line CD, line CD parallel to temperature axis on indicator diagram, temperature entropy diagram you can say. Next हम देख रहे हैं in adiabatic compression, in adiabatic compression the pressure changes from P4 to P1, volume from V4 to V1, temperature T2 to T1, तीनों चीजें इसमें चेंज होती है but no heat is allowed to enter or leave the system क्योंकि हीट कांस्टेंट रहती है, चेंज नहीं होती। इसका मतलब ये हुआ एंट्रोपी भी कांस्टेंट रहती है। The entropy remains constant, entropy constant, we get line, इसमें भी हमें एक लाइन मिल रही है DA parallel to temperature axis, ये टेम्परेचर वाला जो एक्सिस है उसके पैरेलल, और इस तरह से एक कंप्लीट साइकिल हो जाती है। और हम देख रहे हैं कि on temperature entropy diagram we get a rectangle A B C D for complete Carnot cycle, यानी we get rectangle A B C D on temperature entropy diagram. Efficiency of Carnot engine. Carnot reversible heat engine की एफिशिएंसी हमने आपको बताया था कि it is defined as the ratio of the work done by the engine. Carnot engine कितना वर्क करता है वो, यानी कि it is defined as the ratio work done by the engine and work done on the engine. यानी कि सीधी सी बात यह है कि आउटपुट, आउटपुट कौन सा है जो Carnot Engine वर्क करता है, एंड इनपुट, इनपुट वो है जो, जो हमारा वर्किंग सब्सटेंस है उस पर वर्क होता है, यानी Carnot work done by the engine and work done on the engine. तो ये देखिए, और इन दोनों को ही अगर हम निकाल के यहाँ रख दें तो हमारे पास वो एक्सप्रेशन आ जाएगी। तो चलिए हम सबसे पहले आउटपुट की बात कर लेते हैं। आउटपुट किसके बराबर होता है? Work done by the engine. और हमने आपको बताया था this work done is equal to the area of the indicated diagram. यहां पर भी ये किसके बराबर होगा? Area of the temperature entropy diagram for a reversible Carnot engine, and it is equal to area of A B C D. तो can you tell me what is it? Is equal to A D multiply by C D. लेकिन ए डी हम जानते हैं ये किसके बराबर है, T one minus T two, T one minus T two, और सी डी किसके बराबर है वो भी आप जानते हैं, C D, this is C D and it is equal to S two minus S one, S two minus S one. अब हम इनपुट देख लेते हैं प्यारे बच्चों। Input means that work done by the engine, ये किसके बराबर होता है? It is the work done during isothermal expansion, क्योंकि जब सोर्स पर वर्किंग सब्सटेंस होता है तो हीट कांस्टेंट टेम्परेचर पर सोर्स से ली जाती है और वो इस एरिया के बराबर होता है A B V two V one. और इंडिकेटेड डायग्राम में जो temperature entropy diagram में अगर हम देखें तो ये इसके बराबर हो जाएगा एरिया ए बी, यानी work done during isothermal expansion, that is A B S two S one A.
S two S one A. और इसको हम कैसे निकाल सकते हैं, ये देखिए दिस यानी कि टी वन, ये देखिए ये कितना है टेम्परेचर इस पे, A S one T one है, इसको आप पहले लिख लीजिए A S one multiply by A B, और ये आप बता सकते हैं ए एस वन किसके बराबर टी वन, और ए बी कहिए सी डी कहिए किसके बराबर है, S two minus S one के बराबर है। इन दोनों से ही आउटपुट भी हमें पता चल गया है और इनपुट भी पता चल गया। Put the values of output and input in this equation to find out the efficiency of the Carnot engine. चलिए T one minus T two into S one, sorry S two minus S one, और इनपुट कितना है वो आपके सामने नीचे है, T one into S two minus S one. ये देखिए ये दोनों कैंसिल हो गई हैं। अब जो बचता है वो one minus T two by T one, ये देखिए टी वन से नीचे टी वन करे वन आ जाएगा, और T two by T one, this is equation. और अगर हम इसे परसेंटेज में निकालना चाहते हैं तो इस तरह से this equation gives the expression of efficiency of the Carnot reversible heat engine with the help of temperature entropy diagram. तो प्यारे बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार आपके यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में पूछा जाता है कि draw the entropy temperature diagram of Carnot reversible heat engine and hence find the efficiency of this Carnot engine with the help of temperature entropy diagram. तो आपको इतना करना है। नेक्स्ट जो हमारा लेक्चर रहेगा वो भी इम्पोर्टेंट ही रहने वाले हैं, जिसमें हम एंट्रोपी से रिलेटेड और दूसरी कौन सी टर्म्स होती हैं जिन पर आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो आपके सिलेबस में है, हम उसको लेने वाले हैं। और इसके लिए प्यारे बच्चों आप अपने इस चैनल से जुड़े रहिए, आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है, और दूसरे स्टूडेंट्स को भी शेयर करें। तो अच्छे-अच्छे लेक्चर्स जो कमिंग जो टॉपिक्स हैं आपके सिलेबस में उन पर वीडियोस मिलेंगे। चलते मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you very much.